हेलो स्टुडेंट्स नमस्कार आपका स्वागत है अपने यूटूब चैनल इस्टेज़ड़ा फिजिक्स में तो बच्चो अपने लास्ट वाले दो वीडियो आपने देखे तो उसके अंदर अपने डिसकस किया था एक तो कुलाम के नियम पर एक आवेश पर और आवेश के गुन द्रम इन सब चीज़ों के बारे में अपने टास्ट के दो वीडियो आपको उसमें डिसकस किया हुआ है ठीक है आज उसी को अपना आगे बढ़ाते हुए आज का टोपिक है बहुल आवेशूं के मद्देपल एवं अध्यारूपन का सिद्धान्त ठीक है जिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है पहले वो सब्सक्राइब दले और बैल आइकन रखें जिसके कारण किया कि आपको वीडियो का इंटिमेशन मिलता रहेगा ठीक है अब देखो अपने जो कल लास्ट टाइम में जो बात किया था लास्ट टाइम अपन यहां पर पता ठीक है जैसे अपने देखा था कि कोई भी क्यूवन और क्यूटू कोई भी दो आवेस है जो कोई आर डिस्टेंस पर आर दूरी पर है तो उनके भी से लगने वाला फोर्स क्या होगा है फिजिक वल्टू के क्यूवन क्यूटू अपोन आर स्क्वेर यह अपने कलकुलाम में देखा अब देखा अब देखो बहुल आवेस के मद्येख बल इसका है क्या ताथ परी है इसका सेंस है कि जैसे मान लोगों यह निकाई ले लो यह कोई निकाय है ठीक है इस निकाय में खूब सारे आवेस रख्या है जैसे Q1 है Q2 Q3 Q4 Q5 और यहाँ पर बीच में अपने अब अपने बात करें किस निकाय में प्रिक्षण आवेश क्यू नोट ये कोन है प्रिक्षण आवेश प्रिक्षण कारतात पर यह कि जिस पर अपने गठना देखनी है प्रिक्षन आवेश क्यू नोट पर इन सब आवेशों के कारण लगने वाले बलूं का परिणामी मान गयाद करना अब बहुल आवेश मतलब बहुत सरे आवेश हो गए इन सब के कारण इन अब आप भी जानते हो क्यू वन और क्यू नोट की बीच में फोर्स लगेगा अब व पलसन है अपोजिट नेचर है तो अट्रेक्षन तो उनकी बीच में फोर्स मान लो कि अपने मान लिया एफ नोट वन ऐसे क्यू टू और क्यू नोट की क्यू नोट के बीच में फोर्स लगेगा तो वो क्या होगा एफ नोट टू ऐसे क्या मानोगे आप क्यू थ्री और क्य कौन से कुण नोट पर लगने वाले बल कौन हो गयी लगने वाले बल, क्या होगा, Q1 के कारण क्या होगा, F01, Q2 के कारण, F02, Q3 के कारण, F02, ऐसे डेस करके, Q5 के कारण क्या गया, F05, अब आपको पता है कि यह जो भी फोर्स है, F1, F2, F3, F4, यह सब कोई सेम डारेक्शन मे नहीं है इन सब की एक दिसानी है इस कारण अगर आप से कह कि क्यों नोट पर परिणामी बल निकानों तो परिणामी बल निकालने यहाँ पर अपने क्या निकालना है कुल बल तो कुल बल क्या होगा है इन सब का सदिस योग तो अपन कहेंगे कि f resultant परिणामी बल वो क्या होगा f note 1 vector plus f note 2 vector plus dash dash is sense क्या वहां कि यदि अपने को प्रिक्षन आवेश पर परिणामी बल निकालना है तो उस इस्तती में इस प्रिक्षन आवेश पर अन्य सभी आवेशूं के कारण लगने वाले बलूं का सदिस योग करना होगा क्या करना होगा सदिस योग और ये सदिस योग के कार से जो resultant परिणामी जो हमें प्राप्त हो जाएगा वो अपन क्या करेंगे प्रिक्षनावेस पर परिणामी भल अब देखो यही अद्यरोपन सिद्धान्त अद्यरोपन सिद्धान्त कारत क्या होता है अद्यरोपन सिद्धान्त सदिस राशियों में भी मतलब एक ही बोतिक राशी के विभिन मान उपलब्द हो एक ही बोतिक राशी के विभिन मान उपलब्द है तो उस निकाय के लिए उस बोतिक राशी का परिणामी मान उपस्तित मानूं का या तो बीजगनिती योग होगा या सदिश योग होगा जैसे कि अपन बात कही कि यहा कि यहां पर इस निखाय में एगी बोतिक राशी है कौन बल लेकिन उसके अलग अलग मान है कौन-कौन से F01, F02, F03, F05 या एन तक है तो आप अगर आप कहोगे इस निखाय का परिणामी बल तो परिणामी बल क्या कहता है द्यारोपन सिध्धान कि उपस्तित जो भी बोतिक रासी है उन सब का या तो सदिश योग करो या बीजगनिते योग करो तो बल क्या है सदिश रासी इसका परिणामी मान ग्याद करने के लिए अपन क्या गरें सब का सदिश योग तो ये अद्यारोपन सिध्धान्त के नुसार परिणामी बल भी क्या होगा सभी बलों का सदिश्योग ये आपका बहुल आवेसों के मद्दे बल या अद्यारोपन सिध्धान्त देखो इसको यहाँ पर छोरी की रूप में ये समझने में बहुत इजी लगता है कि यहां ठीक है सभी बल हैं उन्हें सबका सधी योग कर देंगे और यदि अधिसराशी होती तो सबका क्या करते थे बीजगनी ते यह लेकिन इसको अप्लाई करना बोतिक विज्ञान में अप्लाई करना मैत्वपर्ण होता है कि आप निस पर थेोरी तो समझ लेकिन आप इस संभाव त्रिभुज के सिर्षों पर समान परिमान के आवेश इस्तित है अब आप देसे आगे क्या कहता है समान परिमान आवेश के आवेश इस्तित है ठीक है तो परतेक षिर्ष वे त्रिवुज के केंदरक पर रखे परिक्षन आवेश पर परिणामी उड़े छिक मतलब इसने एक ही क्यूशन रेने बात करें इसने काए कि एक वोस संभाव त्रिपूश आ जिसके तीन supporters है त्रिपूश के तीन इशिर्स होते है और संभाव का अर्थ का हो गए त्यन मुट जएं क्या है समान उसके परतेइक शिर्ष पर समानावेश रखें मतलब कोई भी तीन आवेश लेगे उनका मान क्या है समान सा अच क्या करहा है कि परतेइक शिर्ष सा त्रिबुज के केंड़्र रखें परेखा इपार परिक्शन आवेश परिणामी तेढे़ोग से ये । मैं आपर आपको सिर्फ यह अध्यारोपन सिद्धान ती है आपको बहुल आवेशूं के कारण इसको समझाने का प्रियास कर रहा हूं कि इसको कैसे अपलाई करेंगे अपन देखो आप देहां से समझें हैं बहुत मोष्ट है जैसे मालो यह त्रिबुज लेगी आपने कौन सा त्रिबुज है संभावू ठीक है अब इसके आपने सिर्फ ले लो यह अपना बी हो गया यह संभावू है तो आप भी मानते हो यह बुजागर एल है तो यह बुजा भी एल है यह बु ले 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 तो B पर Q2 बराबर क्या होगा Q और C पर भी Q3 बराबर Q ऐसा आपने कोई क्यूशन में कहा है ठीक है तो अपने कह सकते हैं Q1 बराबर Q2 बराबर Q3 इस इकॉल टू क्यू और बुजा की लंबाई बराबर Q2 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 बराबर कोई Q note है, हमने करें Q note को न है? प्रिक्स हराविस. अब अपने उखो बल निकालने कि उसने एक तो कहा है कि पर तेक सिर्स पर जैसे ए पर बात करने हो, बी पर या सी पर किसी पर भी बल बात करें, या फिर अपने इसके केंद्रक पर बात करें, तु देखो आप, सबसे सिर्स वाला बात करें, केंद्रक वाला बात करें, देखो, ये किया है, अपर Q1, Q2, Q3 is equal to Q, ये सब positive नित्र मान लिए अपने, कि सेम नित्र चाहिए ये सारे positive है ये सारे negative है, ठीक है, positive ले ले लेते हैं, Q note परिक्षन आवेस अपने लें, अब देखो, Q1 और Q note, दो आवेस हो ए वो Q note को पर्तिकर्षित करेंगा, किधर करेंगा, इसको दूर बगाएगा, तो अपने क्या कहेंगे, F note 1, Q1 और आवेस के कायन, Q note पर बल इस डारेक्षन में लेगा, बल हमेशा, बल की दिशा क्या होगी, दोनु और आवेसों के मद्धे की दूरी के अनुदिस, अब दोनों positive इसका और ये इसको प्रतिकर्षित करेंगा, मतलब इदर दख्का देगा, ठीक है, ऐसे देखो आप, ये Q2 है, और ये Q note, इन दोनों के बीच के ये दूरी है, अब ये दोनों भी समान सभाव के समान nature है, तो ये भी इसको प्रतिकर्षित करेंगा, तो ये Q2 इसको दख्का दिया, तो ये इदर फोर्स लगा दिया, इसने F note 3, अब देखो, प्रिक्षिन आवे Q note पर तीन बल लग रहे हैं, एक तो A सिर्स के कारण, एक B सिर्स के कारण, एक C सिर्स के कारण, तो अगर अध्यारोपन से द्धान्त के अनुसार बात करेंगा, अध्यारोपन, के अनुसार, क्या होगा, परिनामीबल, F resultant is equal to, आप क्या कोगे, F note 1 vector plus F note 2 vector plus F note 3 vector, इन तीनों का सदिश योग कर देंगा, ठीक है, अब देखो, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होती, अगर तीनों समान दिसा में, तो तो कहीं दिक्कत नहीं थी, क्योंकि तीनों को अपन ज दिसाएं, अलग-अलग है, तो यहाँ पर अपने को कह नहीं सकते कि कौन सा दनात्मक आएगा, कौन सा रिनात्मक आएगा, तो पहले अपने इसको solve करें, देखो, लेकिन यहाँ से एक चीज देखो, F note 1 vector mode, F note 2 vector mode, F note 3 vector mode, अर्थ क्या होगा, कि तीनों बल, मान में समान है, mode card क्या होगा है, परिमान, कि इन तीनों का परिमान समान है, परिमान क्यों समान है, देखो आप, A से Q note की दूरी, B से Q note की दूरी, C से Q note की दूरी, केंदरक की सिरसुन से दूरी क्या होती है, समान, इसकार दूरियां तो क्या हैंगी, समान, दूसरी, तीनों आवे समान है, इसकान बल का मान तो क्या हैगा समान हैगा ठीक है परिमान की रूप में तो अब दिशा की बात करें तो दिशा में आप देखवा अपन क्या कर सकते हैं F1 वेक्टर वे F2 वेक्टर बल बलू पर समान तर चत्रबुज नियम लगाने पर समान तर चत्रबुज नियम लगाने पर समान तर चत्रबुज नियम की अगता है कि यदि कोई दो सदी से किसी समान तर चत्रबुज के आसन बुजाओं के रूप में हो किसके रूप में हो आसन बुजाओं के रूप में तो ये देखो इस अमांदर चत्रकुजबना चाहिए अपने बढ़ाना चाहिए तो उस इस्तिती में परिणामी बल उसका विकीर न होता है तो भी कि फोर्मूला क्या होता है वो दिखों आपन क्या एक रहें ऐफ नोट मुद्ध इन दोनुगा रिजल्ट है ऐफ नोट आर मानलू तो वह क्या होगा अंडर रूट आप वो फोर्मूला देहान होना चीया एफ नोट-1 वैक्टर का सुकेयर प्लस एफ नोट-2 वेक्ट यह तो नोट रेक्टर का मोट कोस थिटा यहां कितना होगा इन दोनों की बीच में यह ठीटा कितना आएगा कि 120 त्युक्री तो यहां पर ठीटा इस ग्वल टू 120 त्युक्री और कोस 120 की वेल्यू कितनी वहती है माइनस 1 बाई 2 ठीक है इसका नागर यहाँ पर अपन रिजल्टेंट देखें तो ही क्या जाएगा देखो F0 1 वेक्टर का मोड का स्क्वेर प्लस F0 2 का स्क्वेर प्लस 2 F0 1 वेक्टर मोड 2 वेक्टर मोड इंटू माइनस 1 बाई 2 ठीक है अब यह देखो यहाँ से अपने देखा है कि तिनों F0 क्या है सेम है तो अपने इसको इसको यह सब लिख सकते हैं क्या इन तिनों को सेम है तो इसके रिजिजिवल अपने कोई भी F माल ले है तो अपने कहते हैं भी F स्क्वेर प्लस F gegen 2 F into F into तो इस इक्वल टू रिजल्ट के आ गया एफ मतलब इन दोनु बलूं का अपने परिणामी बल निकाड़ा किसके आसन बुजाक मतलब किसके समांतर चत्रबुल नियम से तो वो मान वो किसके रूप में गया इसकी विक्रिंड की रूप में तो विक्रिंड तो इसका इधर ही है चत्रबुज का और इसकी वेल्यू क्या ही एफ को ही इन दोनु का रिजल्ट यह है ठीक है अब आप भी जानते हो कि एफ इस इक्वल टू एफ नोट थ्री यह दोन दो सेम है इन दोनु का सेम आया और आपने यहाँ पर देखा है कि एफ नोट वन एफ नोट टू एफ नोट थ्री इनकी वेल्यू सेम है तो बताओ इस दोनु में सेम लेकिन आपने क्या कह सकते हैं एफ वेक्टर इस इक्वल टू minus F note 3 तेकिन देखो इसकी direction इधर है इसकी direction इधर है तो बताओ दिशा में विप्रीत हैंग नहीं है दिशा में विप्रीत है value में same आए तो एक दूसरे को निरिष्ट कर देंगे निरिष्ट कर देंगे तो आपन कह सकते हैं कि 3 भुज के केंद्रक पर रखे परिक्षन आवेश परिक्षन आवेश पर परिणामी बल सुन्य होगा ठीक है अर त्री भुज कोन से लिए अपने संभाव संभाव के बाद संभाव के त्री भुज दुबरा समझ सकते हो अपने कहा कि एक संभावत्री भुज जिसके तीनी से अपने कहा कि इस परिक्षन आवेश पर परिणामी बल निकाड़ो तो हमें पहले अलग-लग से बात करेंगे इस पर लगने वाला बल डारेक्षन निकाड़ेंगे पर अपने देखा कि कि यह दोनु बल्ल क्या है आशना भूजा की रूप में तो इन दोनों का प्रिनामी बल्ल निकड़ा उसकी decider आएगी फिर सका अने दोन्हों का प्रिनामी बल्का मांन और इस सिर्सरी जो C है इस से आने वाले भलकामान सेम है लेकिन दिसा में क्या है विप्रीत है इसका निया आपस में कैंसे लोकर इस पर इस पर रिजल टेंट जी रो आ गया ठीक है अब देखो एक और एक्जामपल समझाता हूं आपको वैसे आपको कोई भी कंप्टिशन एक्जाम देते हैं सब में बहुत काम में आता है कि जैसे मालों आपके वर्ग के लिए आगया आपसे कहा सै दिया को वर्ग है निकालना है अब आप से गढ़े कि य़-D honest कर अअ कि पर परे नामेबलनु रोटो और अब ओर ऐतो बोग्साव की मर्जी है तो एं मालो सारी सेम हम इए वर्की बोग्ठ देए फिर जो है न इस पर प्रणा file आप देखो अब यृ q1 Оor q2 सेम हैं मतलब बनू दनात्मख ये तो बताओ q1 को q2 पृत्ति फ्रसित रिपल्डशन करेगा और धियर रिपल्डी और करेगा मतलब बलकी डारेक्षा निकालेंगे इन दोनों के बीज की दूरी है जैनूर 15 और और प्रतिकर्शन मतलब ये Q2 इसको इधर दखा देगा कि वह दूर हट तो ये इसको इधर दखा दिया तो ये इधर जाएगा ऐसे Q1 को इधर दखा मारेगा Q2 तो अपने कह दिया कि वह या F12 एक पर दोने बल इधर लगाया ठीक है ऐसे आप देखो Q4 पर जाओ Q4 भी प्लस ये भी क्या है प्लस इन दोनों के बीच के अनुदिस दूरी ये अब बताओ ये इसको इधर दखा मारेगा ये नहीं मारेगा वैसे मान अदब परति ये इसको इधर दखा देगा भी ये इधर जा तो अपन कहेंगे F14 दो के गान तो दिसा निकाल नहीं लेकिन एक तीसरा और बताओ सी पर कोन है क्यों ये देखो यहां से ऐसे आएगा ऐसे करते हैं ये इनके बीच की दूरी तो ये भी इसको प्रति गर्शनी करेगा तो ये इसको इधर दखा मारेगा कि तुब या इधर जा और इस प्रान से राज आएगा कोई भी F13 अब देखो आप सिर्श ए ये पर तीन बल होगे F12 F14 F13 ठीक है ये तीन बल होगे इन तीन बलूं में से अपने को परिणामी बल निकालना है तो भी वही जी तो अध्यर ओपन तो आप सोल्यूशन में कैसे करेंगे सोल्यूशन एफ रिजल्टेंट क्या हैगा आप होगे F12 वेक्टर प्लस F13 वेक्ट ठीक है अब ये तो पता लग गया अब यहां से देखो आप 14 और 12 ये दोनों सदीस आसन बुजा होए एक नहीं होए वापस एक समांतर चत्र बुज की तो आपन कह सकते हैं F12 वे F14 का परिणामी बल परिणामी बल क्या हैगा देखो परिणामी बल क्या होगा वह चीज अंडरूट F12 का स्क्वेर मोड लेखे प्लस F14 का मोड का स्क्वेर प्लस 2F12 और F14 कोस्ट ठीक ये रिजल्टेंट निकालने है अब यहां पर भी ठीटा इस उकल टू क्या हैगा 90 देखो यह इन दोनों के बीच में कोण नबर डिगरी है ने तो कोण क्या आगया 90 और कोस्ट 90 के वेल्यू कितने होते है बही जीरू डिगरी तो यह क्या गया एफ रिजल्टेंट इस इकल टू क्या आगया अंडरूड F12 का स्क्वेर प्लस F14 का स्क्वेर अब यहां से दे सकते हो कि F12 का मोड इस इकल टू F14 का मोड तो अपने इसको डारेक्ट ले सकते हैं एफ परिणामी अंडरूड 2 F12 या अंडरूड 2 F14 कोई सा भी हो सकता चाहिए आप यह दोनों से अब इन दोनों का जो परिणामी बल है वो यहां यहां किस पर आया इन दोनों की बीच में विकेंट तो विकेंट इदर आ गया तो यहां पर आपका यह जो भी आपने रिजल्टेंट आप मान ले इसको F 1 4 की बीचाए वो जो भी आपने इसको FR मान लो तो यह इधर हो जाएगा FR अब इन दोनों का परिणामी बल तो क्या आ चुका है यह इन दोनों का परिणामी बल यह आ गया F13 है तो आप क्या कोगी अब शिर्ष ए पर परिणामी बल तो अब क्या कोगी आप F A is equal to F R vector plus F13 vector ठीक है अब देखो F R और F13 दोनों समान दिसा में है तो जूट जाएंगे अपनें कोई दिक्कत नहीं है सदिस है तो भी अब इन दोनों की आप value निकाला सकते हो आप साओ तो आप भी जानते हो देखो F13 बराबरी क्या होगा के Q1 into Q3 बटे R13 vector का whole square 13 के कोड़ सी दूरी हैगी ये 13 ठीक है और ये दूरी क्या मान लाग 12 और ये दूरी क्या मान लाग 14 ठीक है तो ये आ गया आपका F13 ठीक है ऐसे अगर आप बात करो FR तो FR देखो क्या निकाला है या तो 12 हो या 14 अंडरोनों का under root में दो तो देखो FR is equal तो आप क्या होगे अंडरोन टू इन टू क्या होगा के गुणा Q1 गुणा क्या तो Q4 ले सकते हो या क्या ले सकते हो Q2 upon R14 का mode का square ठीक है इन दोनों क्या वेल्यू अगर आपको एक्जाम में देगा तो Q1 की वेल्यू या Q2 कुछ ना खुछ दी होगी नहीं तो देगा तो वो put कर देना जैसे अपने क्यूशन के लिए उसार बात करें तो अपने put क्या हो जाएगी के गुणा Q गुणा Q upon R13 तो यह यहां से लेगे यहां तक दूरी यह समकोंड तरी बुज मना नहीं ना तो A2 A2 का under root तो क्या जाएगा अपने बात कर सकते हैं तो A2 plus A2 is equal to R13 का square तो आपने कर सकते हैं R13 का more is equal to क्या जाएगा अंडरूड 2A2 R13 का more is equal to under root 2 into A यह दूरी आगे और आपकी R12 यह सब क्या है यह अपने पहले से मान रखे हैं तो इसके R13 को अपने पात करें तो यह जाएगा अंडरूड 2 into A का whole square और ऐसे इसकी value पूट करें FR के तो क्या हैगी अंडरूड 2 into के गुणा Q into Q upon A square इन दोनों को आप एड़ कर देना और रिजल्ट इन वान आ जाएगा यह एक अपना अध्यारूपन सिद्धामत है ठीक है दोस्तों आज अपनने एक ही टोपिक डिसकस कर पाए है अपन अध्यारूपन सिद्धामत लेकिन यह बहुत मोस्ट है मोस्ट इस इकाय में अगर कोई आवेश रखा है उस पर अन्य आवेश को कान लगने वाला बल वो सबकी आवेश को करना अलग लग हुआ कोई एफ वन एफ टू एफ त्री ऐसे आप से परिणामी बल बता हो तो आप क्या करोगे उन सबका क्या करना पड़ता है सदिश योग ठीक है अ अपने दो एक्जांपल एक दो संबा उत्री पुझ की एक संबा उत्री पुझ लिया उसके तीन सिर्ष थे तीनों सिर्षों के उपर क्या हुआ सेम आवेश रख दिया और उसके केंद्रक पर लगने वाला परिणामी बल तो आपको उसके कारणा आपने डारेक्शन देखि दो को यहां से एक बात आपको क्लियर हो जाने चीह कि बलूं का मान देखो एक बलूं की दिसावर देख लो आप एक सेकंड का काम है बल्कि दिसाव को कन्फूजन नहीं होने चीह कैसी निकलती है देखो यह क्योँ वन प्लस क्योटू प्लस ठीक दोनों आवे से इनके अधर लगा दो आप एफ वन टू ऐसे क्योटू को दख्का मारेगा यह क्या कहेगा एफ टू वन यह दोनों प्लस का उतार यह मालों माइनस का होता तो देखो इनकी बीच में क्या होता क्योटू को खिंचता अगर नहीं किसता कि आप इदर में तरफ हो तो यह दर कौन और परतिकरशन परन तीर है आकरशन और परतिकरशन ठीक है देखो तेकर फ़रक है यह क्योटू के गान बलकी दिशाए दर है यह आकर्शित होकर नहीं सोरी उल्टा आपको दुबारा समझाओ फैसे, प्लस q1 और प्लस q1 यह सोरी माइनस q2 अब देखो q1 है q1 के उपर कर Q1 क्या करेगा Q2 को अपनी तरह आकरशित करेगा कि आप इधर आओं Q2 पर जाओगी तो यह क्या कहेगा आप इधर आकरशित करेगा तो यह दोनों तो आमने सामने कोण होगे हैं एड हैं और इसमें पूंच रहें इसमें इस प्रकार यह आप जब भी कोई क्यूशन सोल करेंगी तो आप बलूं की डारेक्शन अगर आपने सही निकाल ली तो फिर आपको एक उसन गलत नहीं हो सकता ठीक है न दोस्तों देखो यह आज अपने है द्यारोपन से धांत समझा है कल अपने विद्धु छेत्री के बारे हम चर्चा करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर और जो भी बच्चे मलब बीच में जोइन कर रहे हैं उनसे निवेदन है कि आप कंटिन्यूशली वीडियो देखें पहले फ्रस्ट देखें फिर सेक करना हो तो आप वीडियो जब भी देखें तो उसके नीचे अपने कमेंट की रूप में अपने सुझाव जरूर लिखें जिसे अपन लगातार सुधार कर सकें और अपना प्रियास सफल हो सकें ठीक है ठेंक्स